हेलो दोस्तों, माय यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपको आज बता रहा हूँ कि विंडो 10 और 11 में जो वो नेट की प्रॉब्लम आती है आती है, उसमें क्या होता है कि आप मोबाइल में नेट से, मोबाइल से नेट वगैरह चलाते हो तो एक एक जी बी डेढ़ जी बी है जो वो पूरा ख़त्म हो जाता है थोड़ी देर में नेट। तो इसके लिए आप क्या करो, अपने सिस्टम में कुछ अपडेट्स हैं वो चालू रहती है, उसकी वजह से वो नेट है जो सारा ख़त्म हो जाता है। तो ये आजकल मैंने सुना बहुत प्रॉब्लम आती है, इसकी समस्या है, तो फिर मैंने सोचा ये बता दें, किसी को फ़ायदा हो जाए इससे। तो आप जो अपना सिस्टम है अपने आप, आप आजकल तो विंडो टेन ही चलती है लगभग, तो विंडो टेन ही काम लेते हैं सभी लोग। तो ई मित्र में या फिर कोई डिपार्टमेंट में सब में यह क्या है कि नेट की प्रॉब्लम है, जो नेट है जो एक डेढ़ जी बी तो मिलता है, वही सारे दिन में काम तो आता नहीं है, वो ख़राब हो जाता है पूरा पूरा, मतलब विंडो अपडेट में चला जाता है। तो इसके लिए आप क्या करो, मैं आपको बता दूं, जो आपका सिस्टम है उसमें कुछ अपडेट्स हैं तो वो आपको बंद कर दो, फिर नेट आपका कम लगेगा। तो मैं बता रहा हूँ आपको, देखिए ये माई कंप्यूटर है, इसमें आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने पे मैनेज है, मैनेज भी आएगा दो नंबर ऑप्शन, इसमें जाओ। उसके बाद अभी डायलॉग बॉक्स खुलेगा एक, ये आ गया। इसमें डिवाइस मैनेजर पे आना आपको, डिवाइस मैनेजर है दो नंबर ऑप्शन। इसमें कोई आपको देखना हो, कोई ड्राइवर वगैरह इंस्टॉल हुआ हुआ नहीं हुआ तो यहाँ से चेक कर सकते हो। इसमें है ये है ना सर्विस एंड एप्लीकेशन, इस पर क्लिक करो। इस पर क्लिक करने के बाद ये आएगा सर्विसेज, सर्विस पे सर्विसेज पे आओ। इस पे ये सर्विसेज में जो भी अपने सिस्टम में पूरी मतलब फाइलें वगैरह विंडो की और सब दिखा देगा आपको। यहाँ पे पूरी लिस्ट खुलेगी, देखो इसके अंदर पूरी लिस्ट खुलेगी, इसके अंदर आपको वो सारा कुछ दिखा देगा। ये थोड़ा प्रोसेस है इसमें क्या कि थोड़ा पूरी कंप्यूटर की मतलब पूरी फाइलें खुलती है, इसलिए थोड़ा प्रोसेस हो रहा है इसमें। तो इसके लिए आप रिफ्रेश कर सकते हो, रिफ्रेश कर लो अपने सिस्टम को। रिफ्रेश करने में क्या थोड़ा जल्दी ओपन हो जाएगा। अभी टास्क बार नीचे आ गया, देखो डिवाइस एंड मैनेजर, इस पे जाओ, ये आ गया। इस पे इसमें अपने को देखना है कि विंडो अपडेट का एक ऑप्शन है, तो आप अपने कीबोर्ड से विंडो की है या फिर डब्लू डब्लू दबाओगे तो जो भी डब्लू भी जितने भी है वो सारे अपने को दिखा देगा। इसमें आपको आना है यहाँ पे, यहाँ पे देखो नीचे जाओ, माउस की कर्सर से नीचे ले जाओ, ये आ रहा है अपडेट विंडोज़, इस पर डबल क्लिक करना है। फिर अपने को क्या करना है, यहाँ पे देखना है, देखो यहाँ पे कुछ दिखा रहा है ना, अभी यहाँ पे मैनुअल आ रहा है। तो यहाँ कभी कभार ऑटोमेटिक होता है या कभी कभार ऑटोमेटिकली होता है, इसलिए क्या है अपना विंडो जो अपडेट होने लग जाए ऑटोमेटिक होता है, नेट चलते अपने आप अपडेट लेने लेना स्टार्ट कर देता है। तो अपने को क्या करना है, इसको डिसेबल करना है। डिसेबल करके स्टॉप कर दो, यहाँ से स्टॉप हो गया। फिर अपने अप्लाई और ओके करना है, ठीक है। एक तो ये तरीका है, आप इस तरह कर सकते हो। एक कमांड बताता हूँ मैं आपको, विंडो are की दबाना है, विंडो कीबोर्ड से विंडो वाली निशान और की आर, आर बटन दबाए प्रेस करके यहाँ पे लिखना है win G P E D I T E dot M S C. इस कमांड को लगाए ओपन ओपन करोगे तो इसमें भी एक विंडो कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन आएगा, ओके करते ही आ जाएगा वो। उससे आप विंडो अपडेट बंद कर सकते हो अपने सिस्टम में। तो इस प्रकार अपने आप नेट है जो आपका नेट पूरा मतलब सारे दिन भर का है ख़त्म कर देता विंडो, तो आप इस प्रकार इसको बंद कर सकते हो। और आप टास्क बार रहता है यहाँ पे नीचे, तो टास्क बार भी राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे आएगा टास्क मैनेजर। इसमें भी कुछ फाइलें वगैरह मतलब रनिंग में रहती है, तो आप उसको उनको सब सबको स्टॉप कर सकते हो। अभी तो आ रहा है ना ऊपर रनिंग ऐप्स, मतलब कुछ ऐप्स चालू रहती है, उसकी वजह से नेट भी खा जाता है और कंप्यूटर अपना थोड़ा स्लो भी चलता है, तो इसलिए आप इसमें अपने को आप कर सकते हो। वो सब मतलब जो आपके अनयूज़ है जो एप्लीकेशन या जो भी सॉफ्टवेयर है आप उनको स्टॉप कर दो, तो आप आपका पीसी भी अच्छा चलेगा और मतलब परफॉर्मेंस भी बढ़िया, नेट भी नहीं लगेगा। इस प्रकार आप अपने सिस्टम को नेट कम यूज़ होगा बंद कर सकते हो आप। ये सेटिंग है। परफॉर्मेंस देखो आ रहा है ना अभी, ऐप हिस्ट्री ये देखो सभी चले, देखो three D calculator, camera, locks, ये सभी एप्लीकेशन है। ये मतलब अभी तो जीरो जीरो एम बी दिखा रही है ना, अभी कुछ नहीं है इसमें, अभी चालू नहीं है, मतलब स्टार्ट यूज़र दो भी है। परफॉर्मेंस, ये जब परफॉर्मेंस चेक कर सकते हो, प्रोसेसर की चेक कर सकते हो। इस प्रकार की एप्लीकेशन ये अपने क्या है कि बैकग्राउंड में चालू रहती है। देखो ये चल रही है ना अभी, जो एप्लीकेशन अपने को नहीं चाहिए, अनयूज है, उसको राइट क्लिक करके आप एंड टास्क करते हो या फिर मतलब स्टॉप कर सकते हो। इस प्रकार आप अपने सिस्टम को बढ़िया सेट कर सकते हो। Thank you, धन्यवाद। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करना। इस प्रकार आप अपने सिस्टम को सेट कर सकते हो।